नमस्कार दर्शकों, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका हमारे चैनल VR ASTROLOGY में। दर्शकों, नया साल 2024 आने वाला है और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सिंह राशि वाले लोगों के लिए नौकरी के योग 2024 में कब बनेंगे। आपको प्राइवेट सेक्टर में हो या फिर गवर्नमेंट सेक्टर में हो, सफलता कब मिलेगी, कब आपके नौकरी के योग बनेंगे, विस्तार से चर्चा करेंगे दर्शकों। तो ये वीडियो पूरा अवश्य देखिए, आपके लिए जानकारी जरूर लाभप्रद सिद्ध होगी। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि 2024 में ग्रहों की स्थिति आपके लिए किस प्रकार की बनी हुई है। तो देखिए दर्शकों, आपके लग्नेश बनते हैं सूर्यदेव, जो कि आपकी राशि से पंचम भाव में गोचर करेंगे जनवरी के महीने में। बात करें गुरुदेव बृहस्पति की तो वो 30 अप्रैल तक मेष राशि में गोचर करेंगे, यानी आपके भाग्य भाव को प्रभावित करेंगे। शनिदेव की बात करें दर्शकों तो शनिदेव आपकी राशि से सप्तम भाव में रहने वाले हैं कुंभ राशि में, और बहुत ही मजबूत स्थिति में आपको वो एक तरह से सपोर्ट करने वाले हैं। वहीं दर्शकों, राहु केतु की हम बात करें तो राहु आपके अष्टम भाव को प्रभावित करेंगे, साथ में केतु आपके द्वितीय भाव को प्रभावित करेंगे। तो ये ग्रह आपको किस प्रकार से सपोर्ट करेंगे, कब आपके जॉब के चांसेस बनेंगे, बात कर लेते हैं। देखिए दर्शकों, पहले तो प्राइवेट वाले लोगों की बात करते हैं जो कि बेरोजगार हैं, प्राइवेट नौकरी की तलाश कर रहे हैं, उनको सफलता कब मिलेगी। देखिए दर्शकों, आपको जनवरी से ही प्रयास बढ़ा देने चाहिए, क्योंकि आपके लिए लक्ष्मी नारायण योग बना हुआ है पंचम स्थान में। लक्ष्मी स्थान में ही लक्ष्मी नारायण योग का बनना बहुत शुभ माना जाएगा। यहाँ पर शुक्र और बुध का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा, जिस कारण जनवरी के महीने में शुरुआत के सप्ताह में ही आपकी नौकरी लग सकती है। अगर आप प्रयास कर रहे हैं तो निश्चित मानिए जनवरी में ही अच्छी जॉब मिलती दिखाई दे रही है। इसके बाद दर्शकों देखिए, गुरु जब आपके लिए अच्छी स्थिति में आ जाएंगे, यानी अभी भी वो भाग्य भाव में आपके लिए अच्छी स्थिति में बैठे हैं, परंतु दसम भाव हमारा कर्म क्षेत्र होता है, हम जीवन में क्या कार्य करते हैं इसको प्रभावित करता है दसम भाव। तो दसम भाव में जब गुरु 1 मई को आएंगे तो वहां से आपके लिए स्थितियां और भी अच्छी हो जाएगी। 1 मई के बाद आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, कोई एमएनसी कंपनी वगैरह में आपकी जॉब लग सकती है, कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी मई के बाद आपको मिलती दिखाई दे रही है। इसके बाद दर्शकों बात कर लेते हैं गवर्नमेंट सेक्टर की। जो विद्यार्थी गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं, काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, परंतु सफलता नहीं मिल रही है, तो देखिए 2024 में आपको निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी, क्योंकि ग्रह गोचर आपके फेवर में है। देखिए 13 अप्रैल को आपके लग्नेश सूर्यदेव मेष राशि में आ जाएंगे, यानी भाग्येश का भाग्य भाव में आकर वो गुरु के साथ बैठ जाएंगे, तो वहां पर स्थितियां आपके लिए बहुत ज्यादा पक्ष में आ जाएगी। देखिए लग्नेश का भाग्य स्थान से संबंध बनना अपने आप में भाग्य का साथ दिलाता है। तो 13 अप्रैल से स्थितियां आपके लिए बहुत अच्छी हो जाएगी जो गवर्नमेंट के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो 13 अप्रैल के बाद अगर आपकी कोई परीक्षा है तो निश्चित आप सफल हो जाएंगे। देखिए 13 अप्रैल से वो 15 जून तक सूर्य आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति में रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर वो नवम भाव और दसम भाव में रहेंगे, तो ये आपके लिए जॉब लगाने के लिए बहुत अच्छी स्थिति है। वहीं शुक्र आपके लिए देखिए दशमेश बनते हैं, वो 25 अप्रैल से 12 जून के मध्य में नवम भाव और दसम भाव को प्रभावित करेंगे, यानी गुरु, सूर्य और शुक्र ये तीनों ग्रहों का प्रभाव रहेगा आपको 13 अप्रैल से 15 जून के मध्य में।
ये दो महीने का लगभग समय है जिसमें आप सफल हो सकते हो गवर्नमेंट जॉब में। मेहनत को बढ़ा दीजिए, ये दो महीने में निश्चित तौर पर आपकी सफलता मिलती दिखाई दे रही है। इसके बाद भी दर्शकों एक समय आएगा, ऐसी बात नहीं है क्योंकि गुरु आपके लिए पॉजिटिव रहेंगे, परंतु ये दो महीने आपके लिए बहुत ज़्यादा सफलता प्रदान करने वाले दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद एक मई से गुरु सपोर्टिव हो रहे हैं तो सितंबर अक्टूबर में भी आपके लिए अच्छे योग बनेंगे, वहाँ पर भी आपको सफलता मिल सकती है। गवर्नमेंट क्षेत्र के लिए प्रयास कर रहे हैं तो मेहनत को बढ़ा दीजिए, आपके लिए दो महीनों में ज़्यादा सफलता मिलने के चांस है। इसके बाद सितंबर और अक्टूबर में भी अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं। दर्शकों देखिए, मैं कुछ उपाय आपको बताना चाहूँगा सिंह राशि वाले लोगों के लिए। एक तो आपके लग्नेश ही सूर्यदेव हैं, तो आपको हमेशा सूर्य भगवान को अर्घ देनी चाहिए। जल्दी उठने का प्रयास कीजिए और हर रोज सूर्य भगवान को अर्घ दीजिए। साथ में आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिए, हनुमान चालीसा का प्रतिदिन पाठ करिए, भाग्य भाव आपका मजबूत होगा और आपका जो भी आप काम करेंगे उसमें सफलता आसानी से मिल जाएगी। तो ये दो उपाय जरूर करिए, भगवान सूर्य नारायण की कृपा मिलेगी आपको, हनुमान जी का आशीर्वाद मिलेगा और आपके सारे सपने पूरे होंगे। इसके अलावा दर्शकों, अगर आप हमसे व्यक्तिगत तौर पर अपनी कुंडली दिखाना चाहते हैं, जीवन से जुड़ी हुई किसी भी समस्या का समाधान चाहते हैं, तो हमारे नंबरों पर संपर्क करके अपने अपॉइंटमेंट्स बुक करवा सकते हैं। आपकी कुंडली का विश्लेषण करके आपको सटीक जानकारी हमारी तरफ से दी जाएगी। आज के लिए इतना ही दर्शकों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो कृपया वीडियो को लाइक करिए। हमारे चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।